पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से नई नौकरियों का ऐलान कर दिया गया है, जिसमें सात मुख्तलिफ ब्रांचेस में वैकेंसीज अवेलेबल हैं। उन ब्रांचेस में aerotrade है, P F D I, provost, G C, fire fighter, sportsman और फीमेल मेडिकल असिस्टेंट है। अगर आप भी पाकिस्तान एयरफोर्स में अप्लाई करने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। इसमें अप्लाई करने से पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि इन ब्रांचेस का क्या काम होता है। तो इस video में हम लोग बात करने वाले हैं aerotrade की Complete Information, इनका selection procedure, इनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इनकी सैलरी, rank, इनकी facilities और training वगैरह के बारे में। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो इसमें वो अप्लाई कर सकते हैं जिनकी मैट्रिक में परसेंटेज सिक्सटी से अबव है। इनमें फाइव परसेंटेज की रिलैक्सेशन भी है उनके लिए जिनका डोमिसाइल फाटा का है या गिलगित बल्तिस्तान का है या फिर आज़ाद कश्मीर का है, उनके लिए फाइव परसेंटेज की रिलैक्सेशन है। अगर उनकी परसेंटेज फिफ्टी फाइव भी है तब भी वो अप्लाई कर सकते हैं। नंबर टू पे बात करें height की, तो आपकी height कम से कम एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी कि पाँच फुट चार इंच या पाँच फुट पाँच इंच के लगभग। उसके बाद बात करें eyesight की, तो आपकी अगर eyesight six by six है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपको glasses लगे हुए हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी नज़र ढाई से ज़्यादा वीक है, टू पॉइंट फाइव से ज़्यादा वीक है, तब आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। और आपकी age तकरीबन पंद्रह से बीस तक हो तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके बाद आता है इसका selection procedure. तो इनका selection procedure तीन हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। सबसे पहले होता है रिटन टेस्ट, उसके बाद होता है मेडिकल टेस्ट, उसके बाद ये लोग लेते हैं इनिशियल इंटरव्यू। इन तीनों के टेस्ट के बाद जब आप क्लियर कर लेंगे तो उसके बाद एक लिस्ट लगेगी। उसके बाद दोबारा से एक फाइनल इंटरव्यू होता है, जो कि पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से एक टीम आती है, वो आके लेती है इंटरव्यू, जिसको A H Q board interview भी बोलते हैं। अगर आप ये सारे टेस्ट पास कर लेते हैं तो फिर आपकी training वगैरह स्टार्ट हो जाती है, जो कि छः महीने की होती है और ये कोहाट में करवाई जाती है training. छः महीने की training के बाद आपको फिर से मुख्तलिफ़ ट्रेड्स दे दिए जाते हैं, जैसा कि एरोनॉटिकल इंजीनियर है या फिर रडार सिस्टम का होता है, I T का होता है। उसके लिए फिर से आपको दो से ढाई साल का डिप्लोमा करवाया जाता है। कुछ ब्रांचेस का कराची में होता है, कोरंगी क्रीक में, और कुछ का कोहाट में ही होता है। तो उसके बाद बात करें इनकी सैलरी वगैरह की, इनका rank वगैरह की, तो इनकी सैलरी होती है पच्चीस हज़ार रुपये स्टार्टिंग training के दौरान। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज़ होती जाती है। rank इनका होता है सेवन स्केल, इसको एयरक्राफ्ट मैन या एयरमैन भी बोलते हैं। और इनका प्रमोशन आहिस्ता आहिस्ता होता रहता है। पहले एयरक्राफ्ट मैन होता है, फिर उसके बाद में लीडिंग एयरक्राफ्ट मैन, फिर सीनियर एयरक्राफ्ट मैन, इस तरह आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज़ होकर मास्टर वारंट ऑफिसर तक प्रमोशन होता है इनका। उसके बाद बात करें इनकी facilities की, तो आपको पी एफ की जानिब से फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है और आपका फ्री मेडिकल होता है, आपका और आपके वालिदैन का और आपके फैमिली मेम्बर्स का।
और फिफ्टी परसेंट ऑफ होता है रेलवे में और एयरलाइंस में, और आपको हाउस भी प्रोवाइड किया जाता है आपकी शादी के बाद। तो इसके बाद बात करें इनके वर्क की, इनकी duty timing तकरीबन आठ घंटे होती है और ये बेसिकली जेट के इंस्ट्रक्टर होते हैं। जेट में जो छोटे मोटे फॉल्ट होते हैं वो रिकवर करना इनका काम होता है। पाकिस्तान एयरफोर्स में aerotrade का काम बहुत मेन होता है, इनको बैकबोन भी कहा जाता है पाकिस्तान एयरफोर्स की। और अगर आप इसमें अप्लाई करने जा रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हम आपको इनकी Complete Information बताते रहेंगे कि कैसे आप इनका रिटन टेस्ट पास कर सकते हैं, मेडिकल में क्या होता है और इंटरव्यू में कैसे सवालात पूछे जाते हैं। इंशाअल्लाह हम आपको इनकी Complete Information देंगे। शुक्रिया।